हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज हम आपके साथ इस वीडियो में डिस्कस करेंगे Forced Draft Cooling Tower और Induced Draft Cooling Tower के बीच में क्या डिफरेंस होता है। सबसे पहले अगर हम बात करें coolingtower की, 19वीं शताब्दी में जब स्टीम इंजन के लिए कंडेंसर प्रयोग किए गए तो उस समय coolingtower ईजाद हुए थे। और coolingtower होता क्या है, अगर हम बात करें coolingtower कंडेंसर से आने वाले गर्म पानी को ठंडा करने के लिए प्रयोग होते हैं ताकि उस पानी का फिर से प्रयोग किया जा सके, और ऐसा इसलिए करते हैं ताकि जो कॉस्ट ऑफ वाटर है उसको कम किया जा सके। और जो coolingtower है एक प्रकार से हम कह सकते हैं कि ओपन डायरेक्ट कॉन्टैक्ट टाइप का हीट एक्सचेंजर होता है। और coolingtower हीट रिजेक्शन डिवाइस है जो वेस्ट हीट को एटमॉस्फेयर में रिजेक्ट करते हैं पानी की बौछारों को ठंडा करने के बाद कम तापमान पर। अगर हम एप्लीकेशंस की बात करें, जो coolingtower हैं वो ऑयल रिफाइनरीज में, पेट्रोकेमिकल या दूसरे chemical plant, thermal power station इत्यादि में इनका प्रयोग किया जा सकता है। बिल्डिंग्स को ठंडा करने में इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो coolingtower मेनली दो टाइप के होते हैं, एयर फ्लो के आधार पे उसको कैटेगराइज किया जाता है। एक होता है नेचुरल ड्राफ्ट coolingtower और दूसरा होता है मैकेनिकल ड्राफ्ट coolingtower. तो आज हम बात करेंगे मैकेनिकल ड्राफ्ट coolingtower के दो type, Forced Draft Cooling Tower और Induced Draft Cooling Tower के बारे में। तो सबसे पहले हमने कुछ पैरामीटर को यहाँ पर कंसीडर किया है जिसके आधार पे हम बताएँगे कि इन दोनों टाइप्स के coolingtower में क्या डिफरेंस होता है। तो अगर मैं बात करता हूँ Forced Draft Cooling Tower में, इसमें जो फ़ैन होता है वह बॉटम से थोड़ा सा ऊपर एक साइड में लगा होता है। आप देख सकते हैं यहाँ पर कि जो फ़ैन का जो इंस्टॉलेशन है वो बेस से थोड़ा सा ऊपर साइड में होता है। आप इस डायग्राम में भी देख सक-, देख सकते हैं कि यहाँ पर साइड पे जो फ़ैन है वो लगा होता है एयर सर्कुलेशन के लिए। और यहाँ पर अगर हम देखें Induced Draft Cooling Tower में, इसमें टॉप पर फ़ैन का इंस्टॉलेशन होता है। ये आप देख सकते हैं इस डायग्राम में कि टॉप साइड पर जो फ़ैन है वो इंस्टॉल्ड होता है। उसके बाद जो बात करें कि किस किस टाइप का फ़ैन प्रयोग किया जाता है, जो Forced Draft Cooling Tower है इसमें एक्सियल और सेंट्रीफ्यूगल टाइप का फ़ैन का प्रयोग करते हैं और इसमें ओवर प्रेशर क्रिएट होता है। जबकि जो Induced Draft Cooling Tower है इसमें हम एक्सियल फ़ैन का प्रयोग करते हैं जिसमें लो प्रेशर क्रिएट होता है। अब बात आती है फ़ैन के साइज़ की। जो फ़ैन का साइज़ है वो किस पर डिपेंड करता है। अ, जो Forced Draft Cooling Tower है इस केस में जो फ़ैन साइज़ है वो tower के साइज़ के आधार पर लिमिटेड होता है। लेकिन जो Induced Draft Cooling Tower है इसका जो फ़ैन साइज़ जो सीमित होता है वो डिपेंड करता है tower के वेट पर। जो फ़ैन ब्लेड इरोजन, इससे अगर हम देखें जो Forced Draft Cooling Tower है, इसमें फ़ैन ब्लेड इरोजन बहुत ही कम होता है, लेकिन Induced Draft Cooling Tower में जो फ़ैन ब्लेड का जो इरोजन है उसके इरोड होने के ज़्यादा चांसेस रहते हैं। उसके बाद आता है वाइब्रेशन और नॉइस। अगर हम बात करें Forced Draft Cooling Tower में, इसमें नॉइस और वाइब्रेशन बहुत कम होती है, लेकिन Induced Draft Cooling Tower में जो वाइब्रेशन और नॉइस का जो लेवल रहता है वो बहुत ज़्यादा रहता है। उसके बाद आता है ऑपरेशन सेफ्टी। जो Forced Draft Cooling Tower है इसमें सेफ़ ऑपरेशन होता है, लेकिन जो Induced Draft Cooling Tower है इसमें जो ऑपरेशन होते हैं वो सेफ़ नहीं होते हैं, वो थोड़ा अनसेफ रहते हैं। इनिशियल कॉस्ट की अगर हम बात करते हैं, initial cost forced draft cooling tower की ज़्यादा होती है, लेकिन Induced Draft Cooling Tower की इनिशियल कॉस्ट कम होती है। अब बात आती है पावर कंजप्शन पर या एनर्जी कंजप्शन की हम बात करें, इस केस में जो पावर कंजप्शन है बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन Induced Draft Cooling Tower के केस में जो पावर कंजप्शन है कम होती है। Forced Draft Cooling Tower के कंपैरिजन में 50% कम पावर कंजप्शन होता है। उसके बाद है एयर डिस्ट्रीब्यूशन और सर्कुलेशन। जो Forced Draft Cooling Tower है इसमें जो एयर का डिस्ट्रीब्यूशन होता है वो बहुत ही बढ़िया होता है, लेकिन एयर के सर्कुलेशन में प्रॉब्लम आती है, जबकि Induced Draft Cooling Tower इसका थोड़ा सा विपरीत है। एयर डिस्ट्रीब्यूशन इसमें बहुत ही पुअर और ख़राब होता है, लेकिन एयर का जो सर्कुलेशन है वो बहुत बढ़िया रहता है। उसके बाद है जो नेक्स्ट फैक्टर है वो है फ्रॉस्ट फॉर्मेशन। जो फ़ैन की इसमें हाउसिंग है वहाँ पर जो आपको नज़र आ रहा है ये जो फ़ैन है इसकी जो हाउसिंग होती है, यहाँ पर बात करें सर्दियों के मौसम में जो फ्रॉस्ट फॉर्मेशन हो जाती है, लेकिन जो Induced Draft Cooling Tower है इसमें फ़ैन की हाउसिंग पर फ्रॉस्ट फॉर्मेशन होने की कोई भी संभावना नहीं होती। उसके बाद आती है पंप की रिक्वायरमेंट क्या रहती है। अगर हम बात करें Forced Draft Cooling Tower की, इसमें वाटर सर्कुलेशन के लिए हाई कैपेसिटी पंप की आवश्यकता पड़ती है, लेकिन Induced Draft Cooling Tower के केस में हमें जो पंप की रिक्वायरमेंट होती है वो वाटर के सर्कुलेशन के लिए स्मॉल कैपेसिटी का पंप भी इसमें चल सकता है। उसके बाद बात करें अगर मेंटेनेंस की बात करें, Forced Draft Cooling Tower के केस में मेंटेनेंस आसानी से की जा सकती है, लेकिन Induced Draft Cooling Tower में प्रॉब्लम आती है थोड़ी सी मेंटेनेंस करने में, थोड़ा डिफ़िकल्ट टास्क होता है। उसके बाद एफिशिएंट की बात करते हैं, जो Forced Draft Cooling Tower है वो ज़्यादा एफिशिएंट होते हैं और जो Induced Draft Cooling Tower है वो कम एफिशिएंट होते हैं। तो दोस्तों आज हमने इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस किया कि जो फोर्स ड्राफ्ट और coolingtower और Induced Draft Cooling Tower के बीच में क्या डिफरेंस होता है। और ये दोनों ही मैकेनिकल ड्राफ्ट coolingtower के टाइप्स हैं। जो मैकेनिकल ड्राफ्ट coolingtower में जो एयर का सर्कुलेशन है वो नेचुरल नहीं होता नेचुरल ड्राफ्ट coolingtower की तरह, बल्कि इसमें जैसा हमने बात की एक अलग से फ़ैन की अरेंजमेंट की जाती है, एक फ़ैन को इंस्टॉल किया जाता है एयर की सर्कुलेशन के लिए। तो आज हमने आपके साथ डिस्कस किया coolingtower के डिफरेंसेस के बारे में आपसे बात की। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, और चैनल्स को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्द ही हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।